हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। डियर, अभी का जो वीडियो है ये Candle Wax Reading है। यहाँ मैं देखना चाहती हूँ कि इस वक्त आपके पार्टनर के दिल और दिमाग में क्या कुछ चल रहा है आपको लेकर, क्या कुछ चल रहा है उनके लाइफ में, क्या कुछ चल रहा है थर्ड पार्टी को लेकर और क्या कुछ बदलाव आ रहा है आप दोनों के रिश्ते में इस टेन टेन पोर्टल में, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों की भी एनर्जी होगी, थोड़ा थर्ड पार्टी की होगी और आपके रिश्ते की भी होगी और उनकी Current Energy की भी होगी। तो यहाँ बिल्कुल पॉजिटिव हो जाए। ये कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल हो, फीमेल हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, सबके लिए है। तो वीडियो को पॉजिटिव होकर सुनना है, ध्यान से सुनना है और जितना रेजोनेट करे उतना लेना है और बाकी को जाने देना है, बट आप लोग को पॉजिटिव रहना है। मैं एक गाइडेंस देना चाहूँगी, अगर मेरे व्यूवर्स अभी भी आप अपने पर्सन से टूटा हुआ फील कर रहे हो, आपको बार बार गिल्ट हो रहा है कि आपके पर्सन ने आपको धोखा दिया है, चीट किया है, झूठ बोला है, तो सबसे बड़ी बात यहाँ पे आप लोग को खुद से जुड़ना होगा, ठीक है, खुद से जुड़ना होगा। जैसे होता है ना कि मुझे जस्टिस चाहिए, ठीक है, तो जस्टिस चाहिए तो उसके लिए पहले आपको खुद पर फोकस करना होगा, खुद के लिए जीना होगा और थोड़ा सा मतलब अपने लिए वक्त निकालना होगा, ठीक है। यहाँ पे सबसे बड़ी बात, हर कुछ यहाँ पे देख रहे हो रिमोट कंट्रोल से चलता है। उसी प्रकार आप और आपके पार्टनर के रिश्ते अभी इस वक्त देखा जाए तो रिमोट कंट्रोल पर चल रहा है, ठीक है। जो अभी नेगेटिव थॉट्स में हो, सेपरेशन में, उनके लिए है। तो इस वक्त जो रिमोट कंट्रोल है ना, जो आपने अपने पार्टनर को दिया है, उस रिमोट कंट्रोल को आप अपने हाथ में ले लो। मतलब कि इस वक्त खुद पर फोकस, मेडिटेशन, हीलिंग और सेल्फ लव, ठीक है, और उनको स्पाई करना छोड़ दो, तब आने वाले टाइम में आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर उन्होंने मैरिज कर लिया है, आपको नहीं बताया, आपको बाद में पता चला कि उन्होंने मैरिज कर लिया, आपको धक्का पहुँचा कि इसने मुझे धोखा दिया, चीट किया, आप सेपरेशन से नहीं निकल पा रहे हो, तो जो रिमोट कंट्रोल आपने दिया ना इमोशंस का, आपका इनोसेंट नेचर का, उसको कंट्रोल करें आप, ठीक है। मतलब जहाँ इस पर आप कंट्रोल कर लोगे फिर आप कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। तो उन्होंने धोखा, चीट दो जो भी किया, कहीं ना कहीं आपको खुद को बदलने के लिए हो रहा है, ठीक है। अगर चोट पहुँचाया, धक्का दिया, दर्द दिया, पेन दिया, तो ट्रिगर किया। वो ट्रिगर क्यों किया? आपको बदलने के लिए, क्योंकि आपने हंड्रेड परसेंट दिया और उन्होंने कुछ नहीं दिया। जबकि प्यार अनकंडीशनल है, डिवाइनली गाइडेड है, एक दूसरे के बिना जी नहीं सकते हो, एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते हो, फिर भी डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, क्यों? ब्लॉकेज, कर्मा, ठीक है, ये भी होता है। और आप दोनों को मिलाना भी होता है, लेकिन बाबू ये जान लेना है, कलेक्टिव रीडिंग है, तो हर को मिलाने में एक टाइमिंग होता है, आपके ब्लॉकेज आपके कर्मा, ओके। तो यहाँ पे जैसे जैसे आपकी कर्मा हील होते हैं, ब्लॉकेज हील होते हैं, जैसे चक्रा आपके होते हैं, तो जैसे जैसे स्टेप बाय स्टेप आपकी हीलिंग होती जाती है, माइंड बॉडी सोल की, कर्मा की और ब्लॉकेज की, उसी प्रकार से आपके रास्ते खुले चले जाते हैं। और देखिए कभी-कभी मैरिड होने से हो सकता है वो कॉम्प्रोमाइज लाइफ में करते हैं, ठीक है, हो सकता है डिवाइनिंग टाइम आपका कभी काफी लंबे समय से है, कम लंबे समय से हो सकता है, और हो सकता है कि आपके पास्ट लाइफ में कुछ और ही ज्यादा ब्लॉकेज रहे होंगे, बहुत एक्सपीरियंस होंगे, तो बहुत कुछ होता है, इसको समझना होगा। गुस्सा निकालने से कुछ नहीं होगा। मैं जो गाइडेंस आप लोगों को दे रही हूँ, एक सोलमेट जर्नी, एक ट्विन जर्नी की जो गाइडेंस होती है उसको मैं आपको सुनाती हूँ, और मेरे गाइडेंस फॉलो करना है तो लाइफ को आपको चेंज करना होगा, तभी आपको जस्टिस मिलेगा डियर, ठीक है। चलिए अब यहाँ इतना गाइडेंस आपको अच्छा लगा तो जरूर ग्रेटिट्यूड शो करें यूनिवर्स एंजल्स गॉड को कि उन्होंने आपको इतना गाइडेंस देने को कहा, ओके। इससे नहीं जल रही है तो इसे मैं जला लेती हूँ। थोड़ा सा रिमोट कंट्रोल जो है ना आप अपने ऊपर लाएं, ठीक है, तो आपके लिए अच्छा होगा। गाइड करेंगे, डिवाइन गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करेंगे। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और मेरे व्यूअर्स के रिश्ते में, दोनों के रिश्ते में क्या कुछ टेन टेन पोर्टल में बदलने वाला है, क्या कुछ करंट एनर्जी में है, एंजल्स गाइड करेंगे, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करेंगे, दिव्य शक्ति गाइड करेंगे, स्पिरिट गाइड गाइड करेंगे, कृष्ण गोविंद गाइड करेंगे, शिव शक्ति गाइड करेंगे, एंजल्स गाइड करें, ऑल आर्कएंजल्स गाइड करें। देखिए कुछ व्यूअर्स, देखिए अभी भी थर्ड पार्टी में तो आपके पर्सन अटके हुए हैं, ठीक है, जहां उनके लाइफ में ऑप्शन भी रहे हैं, ठीक है, लेकिन आपके जो मतलब उनके अंदर जो रिस्पेक्ट, जो प्यार है वो आपकी जगह है, ठीक है, उन्होंने उस जगह को किसी को नहीं दिया है, ठीक है। यहाँ पे मैं देख रही हूँ कुछ एनर्जी डेट की आ रही है, ठीक है, डेटिंग से रिलेटेड मुझे लग रहा है कि बहुत जल्द आप लोग को गुड न्यूज भी मिलने वाला है, आप लोग मिलने वाले हो, लेकिन यहाँ मेरे कुछ व्यूअर बहुत गिल्ट में है और बहुत ही परेशान है, ठीक है, और कहीं ना कहीं आप दोनों एक दूसरे को बहुत ही मिस कर रहे हो, ठीक है, एक दो दूसरे को पाने की चाह, एक दूसरे के लिए ट्रू फीलिंग्स, बहुत ही डीप फीलिंग्स मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। देखिए डियर, यहाँ पे आप खुद को माफ नहीं कर पा रहे हो, शायद आपको लग रहा है कि आपने टाइम वेस्ट किया, लेकिन ऐसा नहीं है, कुछ ना कुछ आपके अच्छे के लिए हो रहा है और आने वाले समय में आप देखोगे, ओके। देखिए आपको गिल्ट से निकलना, मेरे कुछ आप गिल्ट में हो, ठीक है ना, और खुद को माफ कीजिए, है ना। जब जहां आप खुद को माफ करोगे ना, वहां आप खुद ब खुद सबको माफ करने लगोगे, ठीक है ना। देखिए बहुत लोग की यूनियन भी हो रही है और कुछ लोग की रीयूनियन भी हो रही है, है ना। तो यहाँ पे मुझे देख रहा है कि बहुत जल्द आपके पर्सन बहुत जल्द स्टैंड लेने वाले हैं, ठीक है, बहुत जल्द आपके तरफ स्टैंड लेने वाले हैं, लेकिन अभी भी ब्लॉकेज है, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे देख रहे हो ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, अवेकनिंग से गुजर रहे हो, ठीक है। इस वक्त कहीं ना कहीं आपके पर्सन भी जो अपने परिस्थिति को देखते हुए एक्शन लेते हुए जो सोच रहे हैं, थोड़ा सा ये आपके बारे में सोच रहे हैं कि आपको समझाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना? ऐसे ज़िंदगी नहीं चलती, ये दुनिया है। इस दुनिया में बहुत सोच समझ कर डिसीज़न लेना होता है और अच्छे पार्टनर के साथ आगे बढ़ना होता है। लेकिन कहीं ना कहीं आप उनको माफ़ नहीं कर पा रहे हो मेरे कुछ व्यूअर्स रह रहकर आपकी ओवर थिंकिंग हो रही है, जहाँ पे बैलेंस आता हुआ दिख रहा है। इस टेन टेन पोर्टल में कहीं ना कहीं आपके रिश्ते में, आपके लाइफ में बैलेंस आता हुआ दिख रहा है। ये स्टैंड लेना चाहते हैं, चाहे कुछ भी हो, ठीक है? इनका मूड स्विंग हो रहा है, स्ट्रेस भी ले रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं स्टेबल होने की करियर पे भी ये फोकस कर रहे हैं। लेकिन नज़र आप पे लगातार लगाए हुए हैं और आपके बिना ये रह भी नहीं पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ रिलीज़ करने की ज़रूरत है मेरे व्यूअर्स। आपके अंदर निगेटिविटी, आपकी निगेटिव थॉट थर्ड पार्टी को लेकर, पार्टनर को लेकर, कुछ आपके फैमिली मेंबर्स को लेकर, कुछ रिलेटिव को लेकर या फिर सोसाइटी समाज को लेकर आप कहीं ना कहीं बहुत दुखी हो जा रहे हो या फिर कोई आपको ट्रिगर कर रहा है। यहाँ पे मेरे व्यूअर्स, आप आपकी मैरिड लाइफ है या फिर फैमिली है, बच्चे, जहाँ आपको ट्रिगर किया जा रहा है और कहीं ना कहीं कुछ कार्मिक रिलेशनशिप है जहाँ से आप नहीं निकल पा रहे हो, बहुत ही कंफ्यूज हो, घुट रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज करते हुए नज़र आ रहे हो। तो यहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, बैलेंस ज़रूर कीजिए, एकदम से कॉम्प्रोमाइज मत कीजिए, क्योंकि ये आपकी लाइफ है। जहाँ सिर्फ़ आप कॉम्प्रोमाइज करोगे तो ना आप अपने पार्टनर की तरफ़ जा पाओगे, ना ही आपकी टॉक्सिक रिलेशनशिप में बैलेंस कर पाओगे। यहाँ पे आपको गाइडेंस की ज़रूरत है, यहाँ पे आप बैलेंस करें, ठीक है। यहाँ पे आपके पार्टनर अनकंडीशनल लव फील करते हुए नज़र आ रहे हैं, आपको मिस करते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन बहुत मिसिंग एनर्जी है, लेकिन कहीं ना कहीं आपसे कनेक्ट करते हुए नज़र आ रहे हैं। यहाँ पे एंजल्स आपको साइन दे रहे हैं, डिवाइन, अगर आपके डिवाइन मैस्कुलाइन आपके पार्टनर अगर आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपको अपने दिल की आवाज़ आप तक किसी थ्रू आपको पहुँचा रहे हैं। यहाँ पे आपके पर्सन और आप थर्ड पार्टी में देखिए, यहाँ पे बहुत ये डिसीज़न लेने वाले हैं, इन्होंने अब तक नहीं लिया, थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आई है आप दोनों के रिश्ते में, लेकिन कहीं ना कहीं इन्हें बहुत स्ट्रांग डिसीज़न लेना होगा, इन्होंने सोच लिया है। लेकिन आने वाले समय में ये बहुत स्ट्रांग डिसीज़न लेने वाले, जहाँ इस वक्त देखा जाए Current Energy में ये पर्सन आपको लेकर बहुत ही सोच रहे हैं, मिसिंग एनर्जी, लेकिन ये बहुत स्ट्रांग प्लानिंग भी करते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे थर्ड पार्टी को लेकर और आपको लेकर, मतलब दोनों तरफ़ बैलेंस कर रहे हैं, ना ही आपको दे रहे हैं और ना ही थर्ड पार्टी को वो चीज दे पा रहे हैं। यहाँ इस वक्त अपने आप को स्पेस देना चाहते हैं, खुद पर फोकस करना चाहते हैं और बैलेंस करते हुए यहाँ स्ट्रॉन्ग डिसीज़न लेना चाहते हैं। देखिए थर्ड पार्टी ये आपके पार्टनर बीच में है और आप दोनों अलग हो, मतलब कि दोनों को इक्वल इक्वल यहाँ पे देखा जा रहा है इस वक्त, ठीक है। मतलब ना ही वो आपको टाइम दे पा रहे हैं और ना ही थर्ड पार्टी को दे पा रहे हैं, मतलब कि इस वक्त कहीं ना कहीं खुद के लिए थोड़ा वक्त निकालना चाहते हैं, क्योंकि ये पर्सन बहुत ही डिस्टर्ब है।
इनको स्पेस चाहिए, अंदर ही अंदर फाइट कर रही है पर्सन, ठीक है, लेकिन ये रिटर्न आ रहे हैं, ठीक है, ये रिटर्न आ रहे हैं। और आप अपनी, देखिए, आप अपनी खुशी ढूंढ रहे हो, ठीक है, थोड़ा सा आपको नजरिए को चेंज करना होगा। आपको आपकी खुशी मिल रही है बट आप उस चीज को नहीं देख पा रहे हो, आप थर्ड पार्टी को लेकर ज्यादा सोच रहे हो, कब कैसे क्या होगा। डियर, यहाँ पे कुछ नहीं होता। अगर आप अपने पार्टनर की शक्ति हो तो शिव और शक्ति क्या होती है, जहाँ आप अपने शक्ति को बैलेंस करेंगे वो रिमूव हो जाएँगे, ठीक है। आप गाइडेंस को फॉलो करें, कुछ नहीं होता है। जब आप उनकी शक्ति हो, आप अपने शिव की शक्ति हो, तो आप खुद में वो शक्ति आ जाती है कि वो खुद ब खुद ब्लैक मैजिक हुआ वो रिमूव हो जाता है, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ आपको खुद पर फोकस करने की जरूरत है। और ये पर्सन रिटर्न आने की प्लानिंग कर रहे हैं, जहाँ ये कोशिश लगातार कर रहे हैं, लेकिन ये देखा जाए तो ये पर्सन पैशनेट बहुत है आपके लिए, आपको खोना भी नहीं चाहते हैं। और ये रह रहे कि आपकी यादें सता रही है, कभी-कभी इस पर्सन को एंजाइटी हो रही है। मुझे लगा किसी के पार्टनर बहुत डिप्रेशन में स्ट्रेस ले रहे हैं और ये पर्सन कहीं ना कहीं इनको ब्रीदिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। और डियर, आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है तो आप अपने पार्टनर की एनर्जी को पिक कर रहे हो। घबराना, बेचैनी, एक तरफ एक बेचैनी, क्या होगा कैसे होगा, या फिर वो कैसे ठीक हो जाए, तो ये पर्सन के अंदर क्या कुछ चल रहा है आपको लेकर, आपको जस्टिस देना है, आपको पाना है। शायद आपके साथ उन्होंने जाति की है, अब ये आपको जस्टिस देना चाहते हैं, लेकिन इस वक्त कह रहे हैं कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है, लेकिन इन्होंने आपको प्रॉमिस किया है तो ये वादा भी निभाएँगे। आपको कहीं दूर प्लानिंग कर रहे हैं हटकर रहने का, अलग से घर, मतलब डिस्टेंस जहाँ वो रहते हैं डिस्टेंस होना चाहिए या सिटी अलग होना चाहिए। और इस वक्त ये चाह रहे हैं कि उनको आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है, आपका सपोर्ट मिलेगा तो ये कुछ भी कर लेंगे। क्योंकि देखिए थर्ड पार्टी से भी इनका कोई अच्छा चल नहीं रहा, ठीक है, जहाँ कुछ के लिए लीगल इशू चल रहा है, जहाँ एक साथ रहते हुए उनको इतना नहीं दे रहे। हाँ बच्चे हैं तो बच्चे के ये क्लोज हैं, बच्चे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं इस वक्त आपकी जरूरत फील कर रहे हैं और ये पर्सन पैशनेट भी हो रहे हैं। देखिए यहाँ पे मेरे व्यूवर्स आपकी ग्रोथ शुरू हो चुकी है, ठीक है, आपके करियर को लेकर ग्रोथ शुरू हो गई है। आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में अगर ग्रोथ होनी थी तो मैं देख रही हूँ यहाँ शुरू हो गई है, स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन कहीं ना कहीं यूनियन भी दिख रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है डियर, ठीक है, आपके पर्सन आपके बीच कुछ ट्रांसफर, ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है और यहाँ पे मेजर चेंजेस मैं देख पा रही हूँ, ठीक है। अगर आपने कुछ कोशिश किया है बिजनेस को लेकर, ठीक है, तो यहाँ पे पार्टनरशिप पे आप मत करना, ठीक है। अगर आपने कुछ बिजनेस स्टार्ट किया आप या आपके पार्टनर, तो आपको या आपके पार्टनर को धोखा मिल सकता है। यहाँ पे चीटिंग की एनर्जी बहुत स्ट्रांग मुझे दिख रही है, तो यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं उनको मोटिवेट करना होगा। अगर बिजनेस को लेकर, कुछ काम को लेकर, अगर प्रॉपर्टी को लेकर कुछ भी ये कर रहे हैं तो इनको या आपको भी धोखा मिल सकता है। यहाँ पे आने वाले टाइम में सतर्क रहना है, ठीक है।
यहाँ पे थोड़ा सा आपको अपने आप को निगेटिविटी को रिलीज करना होगा, ठीक है। आपको ओवर थिंकिंग से बचना होगा। हाँ, यहाँ पे यहाँ पे स्टेबल होने की मतलब एक मतलब होता है मन में कि मुझे स्टेबल होना है, स्टेबिलिटी की तरफ आपको फोकस करना है, ठीक है। आप उनके लिए बहुत स्पेशल हो, खास हो, ये समझ रहे, क्योंकि देखिए आप लोग की एक स्पिरिचुअल ग्रोथ, एक स्पिरिचुअल जो रीयूनियन होती है वो डिवाइन से कनेक्ट होती है, तो आप लोग को हो भी रहा है डियर बहुत जल्द, लेकिन कहीं ना कहीं जो आपको उन्होंने दिल दुखाया है ना डियर, आप उनको नहीं भूल पा रहे हो, लेकिन भूलना होगा, ठीक है। वो रिटर्न आते दिख रहे डियर, लेकिन यहाँ पे आपको अपने परेशानी को रिलीज करना होगा, निगेटिव थॉट्स को लेट गो करना होगा, है ना। यहाँ पे ओवर थिंकिंग चल रहा है तो आपको ओवर थिंकिंग से बचना है, नहीं तो देखिए, नहीं तो आप यहाँ नहीं करोगे ना तो वो क्या हो कि आपके अंदर की तकलीफ जो होगी उन्हें भी तकलीफ होगी, ठीक है। जब जब डिसीजन लेते हैं तो प्रॉब्लम्स आती क्यों आती है, क्योंकि आप बैलेंस में नहीं होते, आप दोनों की एनर्जी बैलेंस में नहीं आती है, ब्लॉकेज क्रिएट होने लगती है, जिससे क्या होता है कि आपसे वो डिस्टेंस मेंटेन करने लगते हैं और कहीं ना कहीं उन्हें भी तकलीफ होती है। देखिए इस वक्त इस पर्सन को तकलीफ काफी हो रही है, पेन हो रहा है, और आपको ये तकलीफ नहीं देना चाहते, आपको बहुत सारी खुशियां देना चाहते हैं। ऐसा नहीं कि आपके लिए प्लानिंग नहीं, आपको लाइफ की सारी खुशियां देना चाहते हैं, बट यहाँ पे मेरे व्यूअर्स अगर आप ओवर थिंकिंग कर रहे हो तो प्लीज मैं यहाँ बोलूंगी कि खुद अभी मैं इस वक्त कहना चाहूंगी कि ओवर थिंकिंग से बचना है। अगर आप किसी से गाइडेंस ले रहे हो तो उस गाइडेंस को फॉलो करो, क्योंकि मैं देख रही हूं कि गाइडेंस फॉलो करोगे तो आपके लाइफ चेंज हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पे ग्रोथ हो रही है आपकी, ठीक है। आपके दिमाग में बैलेंस आ रहा है, लेकिन कभी-कभी ओवर थिंकिंग हो रहा है, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं बदलाव दिख रहा है, मतलब दोनों में प्यार बढ़ रहा है, दोनों की फीलिंग्स बढ़ रही है, एक दूसरे को आप दोनों डिजर्व करते हो, मतलब आपको लेकर थर्ड पार्टी को लेकर बैलेंस करना, प्लानिंग करना, मतलब कि आपको ये कहीं ना कहीं स्ट्रांग डिसीजन सुनाना चाहते हैं, ये प्लानिंग करें और बहुत जल्द ये चेंजेस आ रहे हैं डियर, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका अपना बिल्कुल इंटेंशन सही रखना व्यूअर्स, ठीक है। आप अपना इंटेंशन बिल्कुल सही रखना, क्योंकि ये बहुत बड़ा मेजर चेंजेस दिख रहा है। आपको रूटीन को चेंज करना है। देखिए कुछ की हेल्थ इशू है तो हेल्थ इशू आपकी धीरे धीरे इंप्रूव होती हुई नजर आ रही है, ठीक है। और यहाँ पे किसी के पार्टनर को हो सकता है हार्ट चक्र में पेन हो रहा हो, हेल्थ इशू की वजह से बीपी और डायबिटीज की एनर्जी हो, कुछ भी, या बैक पेन हो रहा हो, लेग में पेन हो रहा हो, तो ये ओवर थिंकिंग से हो रहा है और ये आपके बिना आपसे जुदा नहीं रह पा रहे हैं। बहुत ही पैशनेट होते हुए फील कर रही हूँ इनको। आपको तकलीफ नहीं देना चाहते हैं, माफी मांगना चाहते हैं। देखिए माफी दोनों एक दूसरे से मांगना चाहते हैं, कुछ व्यूअर्स ऐसे भी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आप भी पेन में हो, ठीक है, आप भी पेन में हो। और देखिए आप अपने ऊपर फोकस चाहते हो, ठीक है, आप अपने ऊपर फोकस चाहते हो, लेकिन कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी को पिक करते हो आप ओवर थिंकिंग भी कर रहे हो। प्रॉब्लम्स देखिए, प्रॉब्लम्स नहीं चाहते हैं आपके पर्सन, ठीक है ना, कोई प्रॉब्लम्स नहीं चाहते हैं, एकदम से सब कुछ सही कर कर वो आपके तरफ आना चाहते हैं। यहाँ पे आपके पार्टनर और मतलब दोनों आप दोनों एक दूसरे को फील कर रहे हो इस वक्त, ठीक है? यहाँ पे थोड़ा सा आपको सब्र रखना होगा, पेशेंस रखना होगा, ठीक है? अब समझ में आपके पर्सन को भी सब कुछ आ रहा है, सब कुछ दिख रहा है, ठीक है? दुख में है, खुश नहीं है वो, और यहाँ पे आपको उनको समझना भी है, ठीक है? आप बार बार सोचते हो धोखा दिया, चीट किया, तो इसमें आप बार बार घूम रहे हो। यहाँ बैलेंस, गुस्सा को बैलेंस, आपके पर्सन को देखिए यहाँ पे स्ट्रेस बहुत है, गुस्सा भी है, एंजाइटी भी है, काम पर भी फोकस है, बैलेंस करने की कोशिश करें, क्योंकि ये बैलेंस रहेंगे तो हर चीज इंप्रूव हो सकता है, रिश्ते, जॉब, करियर, फाइनेंस और आप और थर्ड पार्टी, तो बहुत कुछ ये सोच रहा है इस वक्त, ठीक है? तो सब कुछ बैलेंस करके चलना चाहते हैं। इस वक्त सिर्फ चाहते हैं कि खुद को थोड़ा टाइम दे दें, ठीक है? स्पेस चाहिए उनको, ताकि वो समय आने पर फाइट कर सके और आपकी तरफ एक्शन ले सके, ठीक है? तो ये पर्सन आपके लिए बहुत ही पॉजिटिव सोच है। मेजर चेंजेस ये है कि आपकी ग्रोथ शुरू हो चुकी है, आपके सोच, आपके विचार बहुत शुरू हो चुके हैं, मतलब पॉजिटिव है, लेकिन कभी-कभी ओवर थिंकिंग से आप नहीं निकल पा रहे हो। आप, आप दुख की तरफ मत जाओ, ठीक है ना? दुख मतलब आप सिर्फ दुख दुख को याद करते हो तो आपको सुख कहाँ से मिलेगा, है ना? आप अवॉइड करो उस सबको, ठीक है, उस प्रॉब्लम्स को, उस उन लोगों को, थर्ड पार्टी को, ठीक है, निगेटिविटी को अवॉइड कीजिए। आप थोड़ा सा सब्र रखिए, पेशेंस रखिए। जहां आपकी ग्रोथ हो रही है कहीं ना कहीं, देखिए ग्रोथ किस लिए हो रही है, क्योंकि जैसे जैसे आपकी हीलिंग होती है आपके पार्टनर की भी हीलिंग होती है, तो वो फाइट करने के लिए तैयार हैं, लेकिन प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, लेकिन इनके दिमाग में है कि आप उनके लिए क्या हो, आप उनको डिजर्व करते हो, ठीक है। इस वक्त ये पर्सन स्ट्रेस, गुस्से में भी है, बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, शायद आपको ना वो बात कर रहे हो और ना ही वो थर्ड पार्टी से बात कर रहे हैं। यहाँ पे खुद पर फोकस कर रहे हैं और खुद के लिए स्पेस निकालना चाहते हैं, फ्रीडम जीना चाहते हैं, ताकि वो सही समय पे डिसीजन ले सके। जबकि इनके मूड स्विंग हो रहे हैं, लगता है कि आज का आज, अभी का अभी आपकी तरफ डिसीजन ले लूं और आपके साथ रहने लगूं, लेकिन तुरंत एकदम से चेंज हो जाता है इनका दिमाग, ठीक है, क्योंकि बैलेंस में ये नहीं है। लेकिन ये बहुत जल्द ये आपके लिए एक्शन लेना चाहते हैं, फाइट कर रहे हैं। Current Energy में पर्सन आपके साथ चीट किया, धोखा दिया, ये आप सोचते हो, वो आपको दिमाग से निकालना ये कहना चाहते हैं। आप उनको समझो, आप उनको सपोर्ट करो, ठीक है। देखिए ये पर्सन एज गैप हो सकता है, काफी एज गैप आप लोग में हो सकता है। कुछ मे-, मेरे व्यूवर्स यहाँ पे आप लोग सिंगल मदर या सिंगल फादर हो, या विडो हो या डिवोर्स हो, कुछ सिंगल टाइप के आप लोग हो, जहां कुछ लोग की लीगल इशू चल रही है, ठीक है, या फिर कुछ स्टेप आप उठाने वाले हो, ठीक है, लीगल इशू से रिलेटेड आप स्टेप उठाने वाले हो, और कोई आपको अगर कार्मिक से डील करे तो वो आपको बार बार ट्रिगर कर रहा है, आप वहां घुट कर रह रहे हो और कोई रास्ता नहीं निकल रहा। लेकिन यही चीज है कि अपना रिमोट कंट्रोल खुद में हाथ में दे और नॉलेज, ज्ञान को बढ़ाएं, थोड़ा सा खुद के लिए, खुद के लिए वक्त निकालें, ठीक है। और बहुत व्यूवर्स को मैं देख रही हूँ आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, कुछ आप न्यू स्टार्ट कर रहे हो या सोच रहे हो, ठीक है। या आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ देखते हुए मुझे बहुत अच्छी एनर्जी हो रही है। हेल्थ पहले से आपका जो हेल्थ था अब धीरे धीरे इंप्रूव हो रहा है, ठीक है। लेकिन आपको जो एंजाइटी बार बार हो रही है ओवर थिंकिंग की वजह से हो रही है। पूरी नींद आपको लेनी है, थकावट सी महसूस होती है तो मेडिटेशन कर लीजिए और खाने पीने का ध्यान दीजिए। और सबसे बड़ी बात, आपको अपनी रूटीन को फॉलो करना है, ठीक है। खाने से पीने, सोने, सब कुछ का, मेडिटेशन का, ठीक है। तो वो एक्शन ले रहा है डियर, बहुत जल्द एक्शन ले रहा है। मतलब ये कहीं ना कहीं ये टेन टेन पोर्टल आप दोनों के रिश्ते को एक एहसास दिला रहा कि आप उनके लिए कितनी इंपॉर्टेंट हो, बहुत ही खास हो और उनकी लाइफ की एंजल हो, ठीक है। अब यहाँ मैं साइन भी बता देती हूँ डियर। देखिए बहुत स्ट्रांग मुझे टॉरस दिख रहे हैं जहां वृषभ राशि है, ठीक है। जेमिनाई है जहां मिथुन है, यहाँ वर्गो है यानी कन्या, मीन यानी पाइसेस, लियो यानी सिंह, कैंसर यानी कर्क, एक्वेरियस भी दिख रहे हैं डियर, एक्वेरियस यानी कुंभ, स्कॉर्पियो वृश्चिक, ये साइन मुझे यहां दिख रहे हैं डियर, ठीक है। ये साइन मुझे यहाँ दिख रहे हैं। बस, बस आपको पॉजिटिव रहना है, ठीक है। ओवर थिंकिंग नहीं कर रहा है, क्योंकि चेंजेस देख रही हूँ आपके बॉडी में, आपके दिमाग में जो चल रहा है। अब बैलेंस, जहां ओवर थिंकिंग हो रही है ना, अब आप बैलेंस में हो। देखिए आपको अगर रोने का मन कर रहा है, दिल कर रहा है डियर, आप पेड़ पौधा के पास जाके रोए, या अपनी बहुत क्लोज फ्रेंड है या कोई बहुत क्लोज सिस्टर है, ब्रदर है जो बहुत ही क्लोज है, आप उनके पास जाके अपने दिल की बात शेयर करें। देख रही हूँ कि ओवर थिंकिंग क्यों हो रहा है, क्योंकि आपके अंदर सेपरेशन है, नींद नहीं आना, सेपरेशन ये किस लिए हो रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अंदर की जो दिल की बात है वो आप नहीं निकाल पा रहे हो। वो जो भड़ास होता है ना, ज्वालामुखी, वो आप नहीं निकाल पा रहे। उसको निकालिए, रोइए और किसी को शेयर कीजिए जो बहुत ही क्लोज है, जो आपको, आपसे उनको अच्छी वाइब्स आती हो, तो प्लीज आप हेल्प ले लीजिए, ठीक है। नेचर से जाइए, वहां रोइए, पेड़ पौधे के पास रोइए, लेकिन अंदर के दर्द को निकालिए, क्योंकि वो दर्द आप निकालोगे ना, एकदम से आपकी लाइफ में चेंजेस आएंगे, एकदम से चेंजेस आएंगे और खुद को आप जीना सीखोगे और समझने लगोगे कि मुझे करना क्या है। इस वक्त ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हो, ठीक है। बहुत कुछ साइन मिल रहे हैं आपको, गिल्ट से निकलिए, यूनियन रीयूनियन बहुत जल्द दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए, ये थी आपके पार्टनर की Current Energy ten ten portal. बहुत सारे चेंजेस, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ, आप रिजर्व करते हो, आप बहुत कुछ डिजर्व करते हो खुद के लिए और पार्टनर के नजरों में। तो यहाँ आपके पार्टनर प्यार करते हैं, लेकिन थोड़ा सा स्पेस दीजिए। Thank you so much, God bless you.